हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का स्वागत है Magnet Brains Hindi पर। मेरा नाम है अरुण और हम लोग बात कर रहे हैं कक्षा ग्यारहवीं के गणित के बारे में, जो कि हिंदी माध्यम के विद्यार्थियों को पढ़ाया जा रहा है। चाहे विद्यार्थी हिंदी माध्यम के हो या इंग्लिश माध्यम के हो, जितने भी विद्यार्थी मैग्नेट ब्रेन्स पर पढ़ते हैं उन सभी को हम लोग फ्री में पढ़ाते हैं। मतलब आपकी जो भी स्कूली शिक्षा है, जो भी आपको यहाँ पढ़ाया जाएगा और वो सबसे बेस्ट पढ़ाया जाएगा। पहली बात तो ये है, क्यों? क्योंकि आपको एनसीईआरटी का एक एक प्रश्न अभी यहाँ पर हल कराया जा रहा है कॉन्सेप्ट के साथ। आपको पहले पढ़ाया जाता है, उसके बाद उसका कॉन्सेप्ट, उसके बाद हम लोग सवाल करते हैं। तो इस तरह से आपकी किताब का एक भी सवाल नहीं छूट जाता है, तो आपके लिए बहुत उपयोगी चीज़ है। उसके अलावा जो भी आप यहाँ पढ़ते हैं वो पूरी तरह से मुफ्त है। ऐसा नहीं है कि आपको एनसीईआरटी के उदाहरण करा दिए और प्रश्नावली करने के लिए पैसे ले लिए, या ऐसा है कि आपको पढ़ा दिया और ये बोला कि तीन चैप्टर पढ़ के चौथे चैप्टर के सब पैसे दे दीजिए, ऐसा कुछ कभी नहीं होने वाला है। चलिए तो शुरू करते हैं आज की कहानी। आज हम लोग देखेंगे क्रमचय संचय नाम के अध्याय में पाठ सात के बारे में। देख रहे हैं पाठ सात ये है और क्रमचय संचय में हम लोगों ने अभी तक गुणा और जोड़ के नियम किए थे, उस पर हमने प्रश्नावली सात दशमलव एक भी हल की थी। अब हम लोग बात करेंगे क्रमचय के बारे में कि क्रमचय क्या होता है और इसके कुछ उदाहरण भी हम लोग देखने की कोशिश करेंगे। आइए शुरुआत करते हैं क्रमचय से। अंग्रेजी में इसे permutations कहा जाता है। क्रमचय का मतलब है चीजों को क्रम में जमाना। जैसे मान लीजिए आपके पास तीन शब्द, तीन अक्षर अंक है ए, बी और सी। अब इनकी मदद, इनको आप कितने अलग अलग तरीकों से जमा सकते हो। तो किसी व्यक्ति ने कहा कि एक तो ए बी सी लिख दो, हमने कहा ठीक है। किसी ने कहा कि आप सी को पहले करके बी को बाद में कर दो, ये भी बढ़िया चीज है। किसी ने कहा कि बी को पहले कर को ए सी लिख दो, किसी ने कहा कि सी को बाद में करके सी ए लिख दो। अब किसी ने कहा कि सी पहले करके ए बी और किसी ने कहा कि सी बाद में करके बी ए। इस तरीके से आप इन्हें कुल छह अलग अलग तरीकों से जमा सकते हो और यही क्रमचय होता है। उदाहरण के लिए अगर मैं आपसे कहूं कि आपके स्कूल के दस विद्यार्थी हैं, दसों विद्यार्थी को एक पंक्ति में खड़े हो जाना है, तो स्कूल में एक बाय डिफॉल्ट नियम होता है कि जिसकी हाइट छोटी है वो पहले खड़ा होगा, जिसकी हाइट ज़्यादा है वो सबसे बाद में खड़ा होगा, ताकि सबको दिखे। इस नियम को तोड़ देते हैं। फिर हम बोलते हैं कि जितने भी विद्यार्थी हैं वो खड़े हो जाए, जिस भी रेशियो में खड़े होना है, जहां भी खड़े होना है, तो आप कहीं पर भी बैठ सकते हो। तो दस विद्यार्थियों को कितने अलग-अलग तरीकों से खड़ा किया जा सकता है एक पंक्ति में, ये क्रमचय हुआ। यहाँ पर जरूरी नहीं है कि मैं दस विद्यार्थी के बारे में ही बात करूं, मैं दस में से पांच विद्यार्थी को बोल सकता हूं कि दस में से कोई भी पांच विद्यार्थी आइए और एक पंक्ति में खड़े हो जाइए।
खैर, तो इस तरह से हम क्रमचय के बारे में बात करते हैं। क्रमचय का मतलब है परमुटेशंस, अंग्रेजी में इसे कहा जाता है। इसका मतलब है हम वस्तुओं को, व्यक्तियों को कितने अलग-अलग तरीकों से जमा सकते हैं। अब देखिए दो तरीके हैं। एक तो था कि आपके पास एबीसी था और एबीसी में से आपने तीनों तीनों को जमाया है ना, तीनों को लिया। अगर मैं कहूं कि आप दो को लीजिए, है ना, आपको कितनों को लेना है, एबीसी में से किन्हीं दो को लेना है और इन्हें जमाना है, तीनों को नहीं लेना। तो सबसे पहले आपके सामने एक संकट तो ये कि आप किसे लेंगे, एबी को लेंगे, बीसी को लेंगे, सीए को लेंगे। तो मान लीजिए आपने पहले एबी को लिया हो तो एबी को दो तरीकों से जमाया जा सकता है, पहले ए बाद में बी, पहले बी बाद में ए। फिर आप बीसी लेंगे तो बीसी को भी दो तरीके से जमाया सक-, जा सकता है। फिर आप एसी ले सकते हैं तो एसी को भी दो तरीके से जमाया जा सकता है। इसका मतलब अगर एबीसी में तीनों को जमाने के कुल छह तरीके थे तो इनमें से किन्हीं दो को लेने पर भी जमाने के कुल छह ही तरीके होंगे। ठीक है, तो हम जब क्रमचय की बात करते हैं तो क्रमचय में हम कहते हैं कि अगर हमारे पास n वस्तुएं हैं, ठीक है, अगर हमारे पास n वस्तुएं हैं, इन n वस्तुओं में से आप n वस्तुओं को जमा सकते हो, मतलब n वस्तुओं का क्रमचय कर सकते हो, या आप n में से सारी ना लेकर r वस्तुओं का क्रमचय कर सकते हो। R वस्तुओं का मतलब n में से आप जैसे मान लीजिए 10 में से 5 विद्यार्थियों को बोला कि लाइन में खड़े हो जाओ, 10 में से 3 को बोला कि लाइन में खड़े हो जाओ, 10 में से 9 को बोला कि लाइन में खड़े हो जाओ, 10 में से 10 को बोल दिया कि लाइन में खड़े हो जाओ। तो ये n और r को आप समझ सकते हैं। n हमारे पास कुल वस्तुएं हैं और r का मतलब कितने हमें उनमें से कितनों का क्रमचय करना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये क्रमचय के बारे में जानकारी थी, ज्यादा इंपॉर्टेंट इस पर हमें परिभाषा से या परिभाषा पर जाना है मूल रूप से। तो परिभाषा ये कहती है कि यदि हमारे पास n वस्तुएं हैं और उन n वस्तुओं को हमें n अलग-अलग जगहों पर, सबसे जरूरी बात है कि हाँ n वस्तुएं भिन्न होनी चाहिए, n वस्तुएं जो है वो भिन्न होनी चाहिए, n वस्तुएं होनी चाहिए और ये n वस्तुएं भिन्न होनी चाहिए। पहले तो हम ये देखेंगे। ऐसा नहीं, मतलब ऐसा जरूरी नहीं है कि n वस्तुएं भिन्न हो, लेकिन अगर n वस्तुएं भिन्न नहीं होगी तो फिर हम किसी और टॉपिक पर बात करेंगे, किसी और तरीके से क्रमचय पर बात करेंगे।
हमारे पास n भिन्न वस्तुएं हैं और हमें उन n भिन्न वस्तुओं को अलग अलग जगहों पर जमाना है। जैसे हो सकता है कि n भिन्न वस्तुओं को आप n जगहों पर जमा दो। जैसे मान लीजिए दस अलग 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 रंग की गेंदें हैं और आप उन्हें दस अलग अलग तरीकों से एक रेखा में लिख सकते हैं। उन दस में से आप आठ गेंदों को एक रेखा में रख सकते हैं, दस में से चार गेंदों को रेखा में रख सकते हैं। इसका मतलब कुल ये है कि दस में से आपकी जितनी मर्जी आप उतनी गेंदें ले सकते हैं। तो यही क्रमचय होता है। किन्हीं दस, किन्हीं एन भिन्न भिन्न वस्तुओं को या एन वस्तुओं को, या भिन्न शब्द का प्रयोग नहीं करोगे तो भी चलेगा, एक विशेष या एक क्रम में जमाना क्रमचय होता है। परिभाषा तो ये हो जाती है, लेकिन गणित में इसे कैसे लिखेंगे उस पर बात करेंगे। पर इसकी परिभाषा से पहले जब हम धीरे धीरे बात करते हैं कि क्रमचय जब सभी वस्तुएं भिन्न भिन्न है, तो permutations when all the object are distinct, तो हम कुछ इस तरह से परिभाषित करते हैं क्रमचय जब वस्तुएं भिन्न भिन्न है। जैसे मान लीजिए आपके पास एक है, दो है और तीन है। एक, दो और तीन से आपको कित या एक, दो, तीन, चार ले लेते हैं थोड़ा सा और, ठीक है। आपको बोला जाए कि इनकी मदद से आपको तीन अंक की संख्या बनानी है। कितने अंक की? तीन अंक की। या मैं कहूं कि इनकी मदद से आपको चार अंक की संख्या बनानी है, या फिर कहा जाए कि इनकी मदद से आपको दो अंक की संख्या बनानी है। तो यहां पर n का मान तो चार है, n का मान चार है मतलब कितने अलग अलग तरह की वस्तुएं हैं? चार अलग अलग तरह की, एक, दो, तीन, चार। अब इन एक, दो, तीन, चार की मदद से आपको तीन अंक की संख्या बनानी है। तो तीन अंक की संख्या बनाने के लिए मैं कहूंगा r का जो मान है वो तीन है। तीन अंकीय संख्या बनानी है। कितने अंकीय? तीन अंकीय। अब इसे परिभाषा कैसे करते हैं वो देख लीजिए। हम इसे निरूपित करते हैं एनपीआर से। किससे बात करते हैं? एनपीआर से। अब ये एनपीआर का मतलब क्या होता है? एन में से आर ऑब्जेक्ट का परमुटेशन। क्या है? अगर मैं लिखूं एनपीआर तो ये चीज होती है, यहां पर ये जो एन होता है ना, ये बताता है कि कितनी कुल वस्तुएं हैं, कुल भिन्न वस्तुएं। क्या बोला जाता है? कुल भिन्न वस्तुएं कितनी है। ठीक है, आर का मतलब कितना है? आर का मतलब उनमें से कितनों को जमाना है। ठीक है, तो इसका मतलब है कितनों का क्रमचय करना है, कितनों का क्रमचय करना है। और पी का मतलब है परमुटेशन।
और कितनों का क्रमचय लिखने से बढ़िया है कितनी वस्तुएं लेनी है, यूं लिखो कितनी वस्तुएं लेनी है, वस्तुएं लेनी है, ऑटोमेटिकली बात समझ में आ जाएगी, है ना। और परमुटेशन का मतलब है क्रमचय। अब देखो अगर लिखा है एनपीआर, जैसे मैं लिखता हूं चार पी तीन, तो चार पी तीन मतलब चार में से तीन वस्तुएं लेकर उनका क्रमचय करना है, चार में से तीन वस्तुएं लेकर उनका क्रमचय करना है। चार में से तीन वस्तुएं आपने ली और उनका किया परमुटेशन, तो आपने कहा इसे क्रमचय कहा जाए। यहां एक बात हम पहली, सबसे पहली नोट ये कर लेते हैं। जैसे मान लीजिए आपके पास चार अंक है, एक दो तीन चार, इनमें से आप एक अंक ले सकते हैं, एक अंक की संख्या बना सकते हैं, दो अंक की संख्या बना सकते हैं, तीन अंक की संख्या बना सकते हैं, चार अंक की संख्या बना सकते हैं। क्या आप इनमें से पांच अंक की संख्या बना सकते हैं? नहीं। अगर चार अलग अलग वस्तुएं हैं तो हम चार अंक की संख्या बना सकते हैं। इसका मतलब यह है कि ये जो आर है ये या तो एन के बराबर हो सकता है या एन से छोटा हो सकता है। ये एक बड़ी महत्वपूर्ण चीज आपको यहां लिखनी पड़ेगी, है ना। आर जो है मतलब एन वस्तुओं में से आप कितनी वस्तुएं ले सकते हो, तो आप एन में से एक भी वस्तु नहीं ले सकते हो। बात ये भी एक प्रश्न है कि क्या आर का मान शून्य हो सकता है? हो सकता है। आर का मान शून्य मतलब हम एक भी वस्तु का क्रमचय या एक भी वस्तु का चयन ना करके जमाए, ठीक है, मतलब एक काम करे ही ना, सीधी सीधी बात यह है। आर का मान एन के बराबर भी हो सकता है लेकिन एन से बड़ा नहीं हो सकता। भाई एन में से मैं एन वस्तुएं ले सकता हूं, उससे ज्यादा कैसे ले सकता हूं? और यहां एक बात और लिखी जाएगी कि ये जो आर होता है वो शून्य के बराबर या शून्य से बड़ा हो सकता है। आर जो है मतलब ये जो चीज है आर जो है ना वो धनात्मक संख्या है। हम वस्तुओं के बारे में बात कर रहे हैं, हम संख्याओं के बारे में भी बात कर रहे हैं, तो संख्याओं को हम वस्तुओं की तरह ट्रीट कर रहे हैं, ठीक है। चलिए, तो अभी तो हमने इसको पढ़ना शुरू किया है, पर यह परिभाषा क्या होती है, एनपीआर का मतलब क्या है? तो एनपीआर को समझने के लिए आपको थोड़ा सा एक नई परिभाषा समझनी पड़ेगी और वो परिभाषा है क्रम गुणित की। चलिए इस परिभाषा को पढ़ने के बाद अपन क्रमचय के बारे में बात करेंगे। प्रमेय नंबर एक जिसे हम देखने वाले हैं और वो देखने वाले हैं क्रम गुणित संकेतन के बाद। फैक्टोरियल नोटेशंस क्या होते हैं? तो देखिए फैक्टोरियल नोटेशंस बहुत ही प्यारा कॉन्सेप्ट है। सबसे पहले फैक्टोरियल निकालने के लिए हमें प्राकृत संख्याओं की आवश्यकता होती है। हम पूर्ण संख्या का फैक्टोरियल भी निकाल लेते हैं।
मतलब ऐसा है कि फैक्टोरियल निकालने के लिए आप पूर्ण संख्याओं के बारे में बात करेंगे। किनके बारे में? पूर्ण संख्याएं। अब किसी भी संख्या का फैक्टोरियल, और पूर्ण संख्या नहीं, यहां पर प्राकृत संख्या ही लिखो, प्राकृत संख्या ही लिखो, पूर्ण मत लिखो, गड़बड़ हो जाएगी। तो परिभाषा हम ये दे रहे हैं कि अगर हमारे पास कोई n नाम की एक प्राकृत संख्या है, कोई n नाम की एक प्राकृत संख्या है, तो उस प्राकृत संख्या और उससे छोटी जितनी भी प्राकृत संख्या है उन सभी का गुणा कर दो, यही आपका फैक्टोरियल होता है। अब यहां पर बात समझ में नहीं आई होगी। N, n से एक छोटी, n से दो छोटी, ऐसे लेकर एक तक आपको लिख देना है। अब जैसे उदाहरण के लिए मैं आपको बोलता हूं कि आपको बोला जाए कि दो, अच्छा इसको डिनोट ऐसे करते हैं, फैक्टोरियल को लिखते हैं n factorial, या तो ऐसे लिख देते हैं या फिर ऐसे लिख देते हैं, इसको इस तरह से डिनोट करते हैं, ठीक है। तो अगर मैं लिखता हूं दो फैक्टोरियल, तो ये फैक्टोरियल का चिन्ह है, तो दो फैक्टोरियल का मतलब है दो और दो से छोटी कितनी प्राकृत संख्या उन सभी का गुणा कर दो। अगर हम तीन फैक्टोरियल का बोलते हैं तो तीन फैक्टोरियल का मतलब तीन गुणा दो गुणा एक, मतलब यहां पर हुआ छह। अगर मैं चार फैक्टोरियल के बारे में बोलता हूं तो चार गुणा तीन गुणा दो गुणा एक, तो ये हो जाता है चौबीस। अगर हम पांच फैक्टोरियल के बारे में बोलते हैं तो ये मिलेगा पांच गुणा चार गुणा तीन गुणा दो गुणा एक, तो ये मिल जाता है एक सौ बीस। और बातें करें, ठीक है। अगर आपसे बोला जाए छह फैक्टोरियल, छह फैक्टोरियल मतलब छह गुणा पांच गुणा चार गुणा तीन गुणा दो गुणा एक, सात सौ बीस। पर मैं अभी आपको थोड़ी सी और इसमें एक्सरसाइज करवा देता हूं। देखिए इस प्रश्न में ये जो तीन फैक्टोरियल था, इस तीन फैक्टोरियल में आपको दो गुणा एक दिखता है, है ना। तीन फैक्टोरियल में क्या दिखता है? क्या आप फैक्टोरियल समझ चुके हैं? फैक्टोरियल का मतलब है जितनी भी संख्याएं हैं, या क्रम गुणित का मतलब है जो भी प्राकृत संख्या दी हुई है उससे छोटी और उसके वो उन सभी प्राकृत संख्याओं का आपको गुणा करना है। गुणा करने के बाद जो रिजल्ट आएगा वही लिखना है। अब जैसे तीन फैक्टोरियल के बारे में बात करते हैं तो तीन फैक्टोरियल है तीन गुणा दो गुणा एक। अब तीन गुणा दो गुणा एक के बारे में अगर मैं लिखना चाहूं तो इसे ऐसे लिख सकता हूं, तीन गुणा दो गुणा एक, और ये तीन गुणा दो गुणा एक को तीन गुणा दो फैक्टोरियल भी लिखा जा सकता है, क्योंकि दो गुणा एक का मतलब तो दो फैक्टोरियल है। उसी तरह उदाहरण के लिए आपसे बोला जाए छह फैक्टोरियल, तो छह फैक्टोरियल है छह का पांच में गुणा, चार में गुणा, तीन में गुणा, दो में और एक में गुणा। अब पांच चार तीन दो एक के बारे में बात करो तो इतनी एक काम करते हैं ना, इसे ऐसे लिख देते हैं पांच गुणा चार गुणा तीन गुणा दो गुणा एक। तो इसे ऐसे लिख सकते हैं क्या कि ये तो हुआ छह गुणा पांच फैक्टोरियल, क्योंकि पांच फैक्टोरियल हमें पता है कि पांच और पांच के बाद जितनी भी प्राकृत संख्या उन सभी का गुणा पांच फैक्टोरियल, ऐसे भी लिख सकते हैं। तो यहां एक नया सूत्र और आ जाता है। सूत्र यह आता है कि अगर आपको n factorial लिखना है तो n में n में से एक नंबर जो कम है उसके फैक्टोरियल का गुणा कर दिया जाए। जैसे अगर मैं लिखूं 11 फैक्टोरियल, तो 11 फैक्टोरियल 11 गुणा 10 फैक्टोरियल। अगर मैं लिखता हूं 100 फैक्टोरियल, तो 100 फैक्टोरियल का मतलब है 100 गुणा 99 फैक्टोरियल। ठीक है क्या? क्या आपको ये बात समझ में आ चुकी है? हाँ, उम्मीद है कि ये बात तो आपको समझ में आ चुकी है। डन है? तो फैक्टोरियल यहां एक बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है जब हम क्रमचय के बारे में बात करते हैं, क्योंकि हमने जो एनपीआर का नोटेशन अभी पढ़ा है उसे अभी और पढ़ना बाकी है उसके सूत्र को, और वो बिना फैक्टोरियल की परिभाषा के समझ में नहीं आएगा। खैर देखते हैं, उसमें चिंता की कोई बात नहीं है। तो क्या आपको ये बात समझ में आ चुकी है कि हम फैक्टोरियल को इस तरह से डिनोट करते हैं, इस तरह से परिभाषित करते हैं? तो चलिए मैं आपसे छोटे-छोटे कुछ सवाल यहां पूछ लेता हूं कि यदि मैं आपसे पूछूं कि अच्छा फैक्टोरियल का मतलब क्रम गुणित होता है, आप अंग्रेजी में फैक्टोरियल कह सकते हैं, अंग्रेजी में क्रम गुणित कह सकते हैं, या हिंदी में क्रम गुणित कह सकते हैं। जैसे मैं आपसे कहूं कि पता कीजिए सात फैक्टोरियल कितना होगा, तो ये थोड़ा आसान है। कैसे आसान है? सात को छह में, पांच में, चार में, तीन में, दो में और एक में गुणा कर दिया जाए। अच्छा, अगर मैं आपसे पूछूं कि सात फैक्टोरियल को अगर मैं चार फैक्टोरियल से भाग दे दूं तो सात यहां चार है, यहां तीन है, यहां दो है और यहां एक है। चार तीन दो एक, चार तीन दो एक गए तो सात गुणा छह गुणा पांच। ये बात ठीक है क्या? बिल्कुल ठीक है। अच्छा, अगर मैं अब यहां पर आपसे बोलना चाहूं कि चलिए आठ फैक्टोरियल को छह फैक्टोरियल से भाग दे दो, तो आठ फैक्टोरियल को छह फैक्टोरियल से भाग दिया तो क्या मिला? आठ गुणा सात गुणा छह गुणा पांच गुणा चार गुणा तीन गुणा दो एक।
और, और क्या होगा? और होगा छह गुणा पांच गुणा चार गुणा तीन गुणा दो गुणा एक, सब गए, सिर्फ बचा आठ गुणा सात। क्या आपको मेरी ये बात समझ में आ चुकी है? अब अगर आ चुकी है तो अब हम चलते हैं क्रमचय पर फिर से, और प्रमेय एक के बारे में बात करते हैं। इसको समझने और पढ़ने की कोशिश करना, ठीक है। एन भिन्न वस्तुओं में से में से आर वस्तुओं का क्रमचय। एन भिन्न वस्तुओं में से आर भिन्न वस्तुओं का क्रमचय। मेरे कहने का मतलब है कि आपके पास एन अलग अलग वस्तुएं हैं, उनमें से आपको आर वस्तुएं एक रेखा में जमानी है। जैसे ऐसा हो सकता है कि आपके पास 100 वस्तुएं हैं और 100 में से आपको 5 जमानी हो। ऐसा हो सकता है कि 100 में से आपको 10 एक पंक्ति में जमानी हो, है ना। और यहां पर हम बात कर रहे हैं पंक्ति में क्रमचय के बारे में बात कर रहे हैं ना। तो एक यहां छोटा सा तरीका यह समझा जा सकता है या सीधा सीधा फॉर्मूले पर बात की जा सकती है कि इसे लिखा जाता है एनपीआर। क्या लिखा जाता है? एनपीआर। और एनपीआर का जो सूत्र होता है वो होता है एनपीआर बराबर एन फैक्टोरियल भाग दे दो एन माइनस आर फैक्टोरियल से। किससे? एन माइनस आर फैक्टोरियल से। एनपीआर बराबर एन फैक्टोरियल बटा एन माइनस आर फैक्टोरियल. अब यहां पर अपन छोटे छोटे पहले तो उदाहरण कर लेते हैं कि मान लीजिए पांच में से आपको तीन वस्तुएं जमानी थी। कितनी? पांच में से तीन। पांच में से तीन जमाने का मतलब है ऊपर एन का मान तो पांच है, तो एन फैक्टोरियल बटा एन माइनस आर मतलब पांच में से तीन को घटा दो। तो पांच में से तीन को घटाया तो पांच माइनस तीन फैक्टोरियल। तो पहले तो पांच वाला पांच फैक्टोरियल, और इस पांच माइनस तीन फैक्टोरियल को आप ऐसे नहीं लिख सकते हैं। इसका मतलब यह नहीं होगा कि पांच फैक्टोरियल माइनस तीन फैक्टोरियल, ये फैक्टोरियल का चिन्ह अंदर गुणा नहीं होता है, तो ये हो जाएगा सिर्फ और सिर्फ दो फैक्टोरियल, क्योंकि हम पहले ब्रैकेट को हल करेंगे पांच माइनस तीन बराबर दो। अब देखो पांच, तो ये तो हुआ पांच गुणा चार गुणा तीन गुणा दो गुणा एक, और ये मिला दो गुणा एक, तो दो गुणा एक से कटा तो पांच गुणा चार गुणा तीन, जिसका मतलब हुआ साठ। अब इसी प्रश्न को मैं दूसरे तरीके से समझाता हूं। समझाता ऐसा हूं कि अगर आपके पास अंग्रेजी वर्णमाला के अक्षर हैं ए, बी, सी, डी और ई, इनमें से आपको तीन अक्षरों का शब्द बनाना है। कितना बनाना है? तीन अक्षरों का शब्द बनाना है। तो अगर पांच अक्षरों में से तीन अक्षरों का शब्द बनाना है तो इन पांच अक्षरों में से आप किसे भी लिख दीजिए। इसका मतलब यहां n का मान कितना? पांच। n का मान कितना? पांच। ठीक है, जमाना कितने को है? तीन को, तो r का मान कितना? तीन। तो तरीका हुआ पांच पी तीन, पांच पी तीन हमने अभी निकाला, इसका मान साठ होता है। एक तरीका तो फॉर्मूला हुआ। दूसरा तरीका यह है कि हमने यहां तीन डब्बे बना लिए, तीन डब्बों में ये पांच में से पहली जगह पर आप किसे भी रख सकते हैं, दूसरी जगह पर भी आपके पास चार ऑप्शन है, तीसरी जगह पर तीन ऑप्शन है, तो चार गुणा तीन गुणा पांच, तो ये भी हो गए साठ। और यहां पर एक बात नोट कर लेना कि यहां पुनरावृत्ति की अनुमति नहीं है, है ना, यहां पर हम पुनरावृत्ति की अनुमति अभी नहीं दे रहे हैं। ठीक है सर जी, यहां पर जो कहानी चल रही है उसमें रिपीटेशंस नॉट अलाउड है। क्या आपको मेरी बात समझ में आई है? अगर आई है तो थोड़ा सा ये कैलकुलेशन को फास्ट करने की और छोटी सी ट्रिक समझ लेते हैं। ट्रिक क्या मतलब, ऐसे ही नॉर्मल सी बात है। अच्छा, अगर आपको कहा जाए कि मान लीजिए दस वस्तुएं हैं और दस में से आपको आ, चार को जमाना है, मतलब दस में से चार वस्तुओं का क्रमचय करना है, तो ये कितना होगा? दस फैक्टोरियल ऊपर और नीचे दस माइनस चार का क्रम गुणित मतलब फैक्टोरियल। तो ऊपर तो दस फैक्टोरियल और नीचे छह फैक्टोरियल, इतना ही है बिल्कुल। तो क्या मैं लिख सकता हूं दस गुणा नौ गुणा आठ गुणा सात गुणा छह गुणा पांच गुणा चार गुणा तीन गुणा दो गुणा एक, और यहां पर यहां पर क्या है, छह गुणा पांच गुणा चार गुणा तीन गुणा दो गुणा एक। अब देखो छह पांच चार तीन दो एक, छह पांच चार तीन दो एक गए, दस गुणा नौ गुणा आठ गुणा सात। अब डायरेक्ट यहां से यहां निकालने की छोटी सी टेक्निक है, आपको इतना लंबा नहीं लिखना पड़ेगा। जैसे मान लो आपको बोला जाता कि सौ पी सत्तानवे, तो क्या मैं इतना लिखने बैठता?
या सौ पी तीन मान लेते हैं, संतानवे नहीं सौ पी तीन मान लेते हैं। क्या मान लेते हैं? चलो सौ पी चार बोला तो क्या आप सौ सौ गुणा निन्यानवे गुणा नब्बे, नहीं नहीं, दो तरीके हैं आपके पास, दो तरीके हैं। पहला तरीका सिंपल सा तरीका है कि दस पी चार लिखा हुआ है तो दस से लेकर उससे छोटे चार अंक लिख दो, गुणा कर दो। मतलब दस के बाद आया नौ आठ सात, चारों हो गए, गुणा कर दिया। दस लिखा, दस नौ आठ सात, यहां चार था इसीलिए दस थे ना, तो दस नौ आठ सात। वहां पर सौ है तो सौ निन्यानवे अंठानवे संतानवे, सौ गुणा निन्यानवे अंठानवे गुणा संतानवे। अगर आपसे कहा जाए हजार पी तीन या सौ पी तीन, तो तीन है तो सौ, ठीक है, उसके बाद निन्यानवे गुणा अंठानवे, फिनिश, इतना सा है। क्या ये बात ठीक है? क्या ये बात ठीक है? बिल्कुल ठीक है। उम्मीद है अब थोड़ा सा कैलकुलेशन फास्ट हो जाएगा। चलिए तो कुछ इस पर अपन प्रश्न करते हैं। पहले क्रम गुणित संकेत पर पहला प्रश्न है कि मान ज्ञात कीजिए। तो पांच फैक्टोरियल का मान आपको चाहिए, तो पांच फैक्टोरियल का मतलब है पांच गुणा चार गुणा तीन गुणा दो गुणा एक, मतलब एक सौ बीस। सात फैक्टोरियल का मतलब है सात गुणा छह गुणा पांच गुणा चार गुणा तीन गुणा दो गुणा एक। तो ये तो देखो, ये 120, पांच गुणा चार, 120 में छह का गुणा करोगे तो बारह छह बहत्तर, सात सौ बीस, सात सौ बीस में सात का गुणा करोगे तो आएगा पचास चालीस, है ना। ये कुछ चीजें रटी हुई होती है इसलिए मैं लिख देता हूं। तीसरा सवाल सवाल है सात फैक्टोरियल माइनस पांच फैक्टोरियल। तो 540 में से या 50 40 में से आपने घटाया 50 40, सात फैक्टोरियल का मान अपन निकाल चुके हैं, माइनस ये 120, बस इतना सा है। ये शून्य यहां पर गया दो और यहां पर बचा 48, 4820। हाँ जी सर, बस फटाफट नोट कर लो चाहो तो, और अगर नोट नहीं करना है तो देख सकते हैं, सिंपल चीज है ये तो, गुणा करना है। अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं जो कि आप लोगों को ट्राई करना होगा। परिकलन कीजिए, मतलब मान ज्ञात कीजिए, फटाफट निकालिए क्या मान आएगा।
तो सात factorial divided by five factorial, सात का क्रम गुणित बटा पांच का क्रम गुणित। तो सरल है ये तो, ठीक है। ये सरल ऐसा है कि इसे लिख सकते हैं सात गुणा छः गुणा पाँच गुणा चार गुणा तीन गुणा दो गुणा एक, और यहाँ पर पाँच गुणा चार गुणा तीन गुणा दो गुणा एक, सब कट गए, सात गुणा छः मतलब बयालीस बचा। दूसरा तरीका यह है कि सात के क्रम गुणित तब तक लिखो जब तक कि पांच ना आ जाए, पांच को नहीं लिखना बस। सात गुणा छह, पांच आया हटा दो, खत्म, सात गुणा छह। जैसे मैं आपको एक और उदाहरण देता हूं यहाँ पे, जैसे आपको बोला जाए आठ फैक्टोरियल बटा छह फैक्टोरियल या आठ फैक्टोरियल बटा चार फैक्टोरियल बोल दिया, तो मैं आठ और आठ से छोटी संख्या का गुणा तब तक करूंगा जब तक कि सात ना आ जाए या चार ना आ जाए, और चार को नहीं लिखना है, बस यही जवाब है। चाहो तो देख लो, क्योंकि चार इसके बाद चार तीन दो एक आएगा, नीचे वाले चार तीन दो एक को काट देगा, बढ़िया चीज है। दूसरा सवाल है बारह फैक्टोरियल, दस फैक्टोरियल, दो फैक्टोरियल, देखो वैसे ही सवाल है। दूसरा सवाल है बारह फैक्टोरियल, यहां दस फैक्टोरियल और इसका गुणा दो फैक्टोरियल में है। फैक्टोरियल एक संख्या होती है, बारह फैक्टोरियल बटा दस फैक्टोरियल। तो ट्रिक लगा दे, ट्रिक क्या लगा दे कि बारह फैक्टोरियल या बारह या उससे छोटी संख्या का गुणा तब तक करना है, यहां फैक्टोरियल का भाग दे रहे हैं ना, बारह या उससे छोटी संख्याओं का गुणा तब तक करना है जब तक कि दस ना आ जाए। दस को नहीं लेना है, इन दोनों को हल कर लेते हैं पहले। तो बारह गुणा ग्यारह, ग्यारह के बाद दस आएगा, दस से कैंसिल हो जाएगा और उसके बाद की पूरी कहानी कैंसिल। बारह के बाद ग्यारह, ग्यारह के बाद दस, नौ आठ सात चार पांच तीन दो एक, यहां पर भी वही चीज, दस नौ आठ सात चार पांच तीन दो एक, सब चला जाएगा, छह भी आएगा उसमें कट जाएगा, बच जाएगा दो फैक्टोरियल। अब दो फैक्टोरियल का मान तो वैसे ही दो होता है, है ना, दो गुणा एक, ये कुछ फैक्टोरियल के मान आप लोग याद कर लेना। कैसे याद करेंगे, तो याद करने की तरकीब आपको पता होनी चाहिए। याद कैसे रखेंगे, कुछ कुछ मान याद रखने, एक फैक्टोरियल एक, दो फैक्टोरियल दो, तीन फैक्टोरियल छह, चार फैक्टोरियल चौबीस, पांच फैक्टोरियल एक सौ बीस। एक चीज यहां अपवाद के तौर पे हमेशा याद की जाएगी, है ना, यहां पर इसे नोट कर लेना। नोट क्या करना है कि शून्य का फैक्टोरियल भी दुनिया में अस्तित्व में है और शून्य फैक्टोरियल मतलब एक होता है। ये अपवाद है, है ना। हम बोलते हैं ना कि किसी भी संख्या का फैक्टोरियल निकालना है तो उससे छोटी सारी प्राकृत संख्याओं का गुणा कर दो। अब शून्य तो खुद प्राकृत नहीं है तो इससे छोटी तो कोई प्राकृत संख्या है नहीं, लेकिन फिर भी इसका क्रमचय एक होता है। खैर हम लोग अगले ये याद कर लेना, ये थोड़ा इंपॉर्टेंट है ना, जहां जरूरत पड़ेगी हम शून्य के क्रमचय को एक लिखेंगे। चलिए अगला सवाल है, n factorial बटा r factorial n minus r factorial का मान ज्ञात कीजिए जहां n बराबर पांच और r बराबर दो है। तो आपको इस चीज का मान निकालना है जहां n बराबर पांच और r बराबर दो है। तो रख दो मान, क्या मिलेगा, पांच फैक्टोरियल, ठीक है, r factorial का मतलब दो फैक्टोरियल और n minus are मतलब पांच माइनस दो फैक्टोरियल। तो पांच फैक्टोरियल तो पांच फैक्टोरियल, दो फैक्टोरियल दो फैक्टोरियल और पांच माइनस दो मतलब तीन फैक्टोरियल। इन दोनों को चाहो तो पहले हल कर दो। पांच फैक्टोरियल बटा तीन फैक्टोरियल, पांच को पांच या पांच से छोटी संख्याओं का गुणा तब तक लिखो जब तक कि तीन ना आ जाए, ठीक है। तो पांच के बाद चार, तीन के बाद तीन दो एक, तीन दो एक कट गए, ऊपर तीन दो एक आएगा, नीचे भी तीन दो एक आएगा। फिर दो फैक्टोरियल, और दो फैक्टोरियल का मतलब तो दो गुणा एक होता है, दो से दो कटा तो पांच गुणा दो बचा बचा दस, ठीक है, हल हो गया, कोई दिक्कत नहीं है। अच्छा ये आपको जरूरत पड़ेगी ना, ये भी एक सूत्र होता है, देखिए क्या होता है, पर अभी नहीं, अभी हम लोग इस सवाल पर उदाहरण पर बात करेंगे। एक बटा आठ फैक्टोरियल प्लस एक बटा नौ फैक्टोरियल बराबर एक्स बटा दस फैक्टोरियल है, तो एक्स का मान ज्ञात कीजिए। देखिए एक बटा आठ फैक्टोरियल प्लस एक बटा नौ फैक्टोरियल बराबर एक्स बटा दस फैक्टोरियल है। तो इस प्रश्न को करने से पहले मैं आपको एक छोटा सा सूत्र याद दिला देता हूं। सूत्र यहां क्या लगने वाला है और क्यों लगने वाला है। n को अगर आप फैक्टोरियल करें तो n गुणा n minus एक फैक्टोरियल भी लिख सकते हैं। मतलब ये आठ फैक्टोरियल को तो मैं कुछ नहीं कहूंगा, लेकिन नौ फैक्टोरियल को मैं आठ फैक्टोरियल के रूप में नौ गुणा आठ फैक्टोरियल लिख सकता हूं, ठीक है। तो यह हुआ बराबर x बटा दस फैक्टोरियल को दस गुणा नौ फैक्टोरियल लिख सकते हैं, लिख सकते हैं, ठीक है। अब देखो एक बटा आठ फैक्टोरियल तो यहां है, प्लस एक बटा नौ गुणा आठ फैक्टोरियल है, बराबर x बटा दस, और ये जो बाद में नौ फैक्टोरियल है इसे भी नौ गुणा आठ फैक्टोरियल लिख सकते हैं। ऐसा चाहो तो आप आखिरी तक कर सकते हो, आठ फैक्टोरियल को आठ गुणा सात फैक्टोरियल, सात फैक्टोरियल को सात गुणा छह फैक्टोरियल। खैर हमें यहीं तक काम था। आप दोनों जगह से आठ फैक्टोरियल को कॉमन निकाल लीजिए। आठ फैक्टोरियल आपने यहां से बाहर निकाला तो यहां पर बचा एक बटा एक प्लस एक बटा नौ।
और यहां पर बचा x बटा दस गुणा नौ गुणा आठ फैक्टोरियल। आठ फैक्टोरियल से आठ फैक्टोरियल, आठ फैक्टोरियल एक संख्या है, ये भी एक संख्या है, अशून्य संख्या है, इसलिए दोनों को काट सकते हैं। तो एक बटा एक, एक बटा नौ बराबर x बटा नौ गुणा दस नब्बे। बस तो लघुत्तम लेने पर दस बटा नौ गुणा नब्बे बराबर x, नब्बे से नौ कटा दस गुणा दस बराबर x, तो x बराबर सौ। इस प्रश्न का जवाब है ये। तो इस तरह से आप इनके जवाबों को देख सकते हैं और उम्मीद है ये प्रश्न आप लोगों ने खुद से भी एक बार हल करने की कोशिश की होगी। तो चलिए, यदि आप इन लेक्चर्स को YouTube पर देख रहे हैं और आपको कोई समस्या नहीं है या कोई समस्या आती है वीडियोस को ढूंढने में, देखने में, तो आप Magnet Brains की ऑफिशियल वेबसाइट www.magnetbrains.com पर जा सकते हैं। वहां पर आप जैसे ही उसे सिलेक्ट करेंगे आपको CBSE Hindi medium दिखेगा। CBSE Hindi medium में आप कक्षा ग्यारहवीं को चयन कीजिएगा तो आपको ऐसा वीडियो दिख जाएगा। आप जैसे इस पर क्लिक करेंगे आपको यहाँ नीचे बहुत सारे अध्यायों के नाम लिखे रहेंगे। हर अध्याय में कुछ वीडियोस हैं। जैसे आपने अध्याय के नाम पे क्लिक किया आपको बहुत सारे नाम दिखे रहेंगे अलग अलग टॉपिक्स के। प्रश्नावली लिखी है, फिर टॉपिक लिखा है, प्रश्नावली लिखी है, उदाहरण लिखे हुए हैं, परिचय लिखा है। आपने जिस भी एक नाम पे क्लिक किया उसका वीडियो यहाँ पर चलना शुरू हो जाएगा। तो ये Magnet Brains की तरफ से आप लोगों के लिए काफ़ी प्रॉपर वे में चीज़ फॉर्मेट करके दे दी गई है, तो इसका आप अच्छे से उपयोग कीजिए। हम सभी मिलते हैं आप सभी से अगली कक्षा में, लेकिन जाने से पहले आपको ये बात और बता देता हूं कि मैग्नेट Magnet Brains कक्षा छः से लेकर बारहवीं तक आपको जो भी पढ़ाता है वो पूरी तरह से मुफ्त पढ़ाता है। इसके लिए आपको कहीं पर भी कोई पैसे देने की आवश्यकता नहीं है। आप किसी भी बोर्ड से हो, परेशानी नहीं है, सब बोर्ड का यहाँ पर आपको पढ़ाया जा रहा है। हम सभी आप सभी से मिलते हैं अगली कक्षा में, लेकिन जाने से पहले जो चैनल है उसे सब्सक्राइब कर लीजिए, चैनल को और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिए और वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा। मिलते हैं आप सभी से बहुत जल्द। धन्यवाद।